नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? NDPS Act न्यूज में है, narcotic drugs and psychotropic substances act. Normal course में अगर आप एग्जाम की तैयारी नहीं भी करते हैं तो भी जो हमारी बॉलीवुड मूवीज हैं जिसमें ड्रग स्मगलिंग को दिखाया जाता है, जो सीरियल्स आते हैं जिसमें ड्रग स्मगलिंग को दिखाया जाता है, वहां पे NDPS Act आपने सुना होगा। तो इस NDPS Act के अंदर इलिसिट ट्रैफिकिंग नारकोटिक्स की अलाउड नहीं है। नारकोटिक्स आप कह सकते हो एक प्रकार के कंपाउंड्स होते हैं जो कि मेडिकेशन के लिए भी काम होते हैं और जो कि कहीं ना कहीं नशे के लिए भी काम होते हैं। आपका जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम है, ये जो छोटी-छोटी नर्व्स हैं वो आपके शरीर के अलग-अलग हिस्सों को आपस में जोड़ती हैं और खासकर ये जो नर्वस सिस्टम है ये दो जगहों पे बहुत प्रोमिनेंटली एक्ट करता है, एक हमारी स्पाइनल कॉर्ड में और एक हमारे ब्रेन में। तो हमारा ब्रेन का जो पूरी बॉडी के साथ कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं नर्व्स के थ्रू होता है और इन नर्व्स की फंक्शनिंग को कंट्रोल करने के लिए इन Narcotic सबस्टेंसेस का इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए ये जो नारकोटिक्स के ड्रग्स होते हैं ना, इनको आप दवाई की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो और इनको आप नशे की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो। अभी ड्रग्स का नशा तो आपने संजू जैसी मूवीज में देख ही रखा होगा, वो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और यही नारकोटिक्स अगर सही अमाउंट में सही क्वांटिटी में लिया जाए तो वो दवाई की तरह काम करता है। तो अब इसको दवाई की तरह काम करवाने के लिए कुछ चेंजेस किए गए 2014 में NDPS Act 1985 में। उस चेंजेस के चलते वो क्रिमिनल्स जो कि NDPS Act के अंदर चार्ज किए जाते थे वो थोड़ा बहुत यहाँ पे लेवरेज उठाने लगे। तो इसी केस को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। हुआ ये कि 2016 में एक एक्यूज ने वेस्ट त्रिपुरा के स्पेशल जज के सामने बेल मांगी और वो बेल उसने किस आधार पे मांगी? वो बोल इसने इस आधार पे मांगी, उसने बोला कि भाई जो सेक्शन ए है आपका NDPS Act 1985 का, इसके अंदर तो कोई ऑफेंस है ही नहीं। तो जब section 27 A of the NDPS Act 1985 के अंदर कोई ऑफेंस है ही नहीं तो मुझे छोड़ दो, बाइज्जत बरी करो। तो एक सेकंड के लिए वो जो जज था वो भड़बड़ा गया, उसने बोला कि भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि NDPS Act के अंदर कुछ है ही नहीं। इसके लिए आपको समझना पड़ेगा कि section 27A of the NDPS Act 1985 करता क्या है। तो it prescribes the punishment for financing illicit traffic and harbouring offenders. ये तो हो गई जनरल टाइप की इसकी परिभाषा। स्पेसिफिक परिभाषा देखें, अगर ओवरऑल आप NDPS Act 1985 की बात करो तो this is a principal legislation. हमारे देश का सबसे बड़ा लेजिस्लेशन है जिसके थ्रू सरकार ड्रग्स और साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस के यूज को रेगुलेट करती है। ऑब्वियस सी बात है, इस यूज को मेडिकल पर्पसेस के लिए तो आपको अलाउ करना ही पड़ेगा, आप मेडिकल पर्पसेस के लिए इसके इस्तेमाल को बंद नहीं कर सकते, लेकिन ड्रग्स वगैरह स्मगल करने के लिए इसका इस्तेमाल प्रोहिबिट करना ही पड़ेगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दो। तो अब हम बात करते हैं section 27A of the NDPS Act 1985 की वर्डिंग्स क्या हैं। वर्डिंग्स हैं whoever indulges in financing directly or indirectly any of the activities specified in clause 1 to 5 of clause 8A of section 2, मतलब NDPS Act 27A में सेक्शन 2 में क्लॉज 8A के अंदर सब क्लॉजेस 1 टू 5, इनमें क्या लिखा हुआ है? इसमें यह लिखा हुआ है कि भाई any person who is engaged in any of the aforementioned activities shall be punishable with rigorous imprisonment of a term of a term which shall not be less than 10 years but which may extend to 20 years and shall also be liable to fine which will not be less than 1 lakh rupees but which may extend to 2 lakh rupees और 2 लाख से ज्यादा भी हो सकती है। मतलब कि जो सेक्शन 27 ए है, इसके अंदर सेक्शन 2 है, उसके अंदर क्लॉज 8 ए है, सब क्लॉज 1 टू 5 है, इसमें कुछ कंडीशंस लिखी हुई हैं, कुछ एफोर मेंशन्ड एक्टिविटीज लिखी गई हैं, और अगर ये एक्टिविटी कोई भी पर्टिकुलर पर्सन करता हुआ पकड़ा जाता है तो उसको कम से कम 10 साल की सजा होगी और 20 साल तक की सजा हो सकती है, कम से कम 1 लाख का जुर्माना होगा, 2 लाख तक का जुर्माना हो सकता है, 2 लाख से ज्यादा का भी जुर्माना हो सकता है। ठीक है भाई। अब प्रॉब्लम ये हुई कि 2014 में NDPS Act में एक अमेंडमेंट किया गया। आपको पता होना चाहिए कि NDPS Act बहुत स्ट्रिक्ट एक्ट है। ड्रग की ट्रेडिंग या किसी भी प्रकार से ड्रग का गलत प्रकार से इस्तेमाल हमारे देश में बहुत ज़्यादा इस NDPS Act के अंदर रेगुलेट किया जाता है, और जो हमारा नारकोटिक्स डिपार्टमेंट है वो उसके लिए बहुत एक्टिव है। कल की डेट में अगर आप आईपीएस या आईआरएस में सेलेक्ट होते हो तो किसी नारकोटिक्स डिपार्टमेंट में आप एज अ डायरेक्टर या डेप्यूटी डायरेक्टर भी भेजे जाओगे और वहां की नारकोटिक्स हैंडलिंग आपके हाथ में होगी, रोकना बहरहाल वो एक अलग चीज़ है। तो 2014 में सरकार ने NDPS Act 1985 के अंदर एक अमेंडमेंट किया। होता यह है कि देखिए हॉस्पिटल्स में तो देखिए ड्रग्स की जरूरत पड़ेगी। एक दवाई होती है या फिर कह लीजिए इंजेक्शंस आते हैं मॉर्फिन, और मॉर्फिन की खास बात क्या होती है कि ये दर्द को कम होता है। तो जिसको गोली लगी है या जिसकी बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है या उसको बहुत दर्द हो रहा है, उसको कहीं ना कहीं मॉर्फिन दिया जाता है। और अगर आपने ये वेस्टर्न सीरियल्स देखे हो तो उसमें आपने देखा होगा कि इस मॉर्फिन के इंजेक्शन को चुरा के लोग अपने आप को लगा लेते हैं नशा करने के लिए भी। अब इस मॉर्फिन को बनाने में एक एनाल्जेसिक ओपियोइड का भी, मतलब देखिए मॉर्फिन के अंदर का जो कंस्टिट्यूएंट है ना वो क्या है, वो एनाल्जेसिक्स हैं। बेसिकली वो पेन किलर की तरह काम करते हैं। अब ये जो मॉर्फिन जैसी ड्रग है, इसके साथ और भी जो आप कह सकते हो एनाल्जेसिक ड्रग्स आती हैं जो कि कहीं ना कहीं पेन किलर की तरह काम करती हैं, NDPS Act के चलते ये दवाइयां हॉस्पिटल्स को भी नहीं मिल पा रही थी। नॉर्मल ड्रग यूज करें तो अलग बात है, मतलब हॉस्पिटल को भी मॉर्फिन जैसी दवाइयां ठीक से एक्सेस नहीं हो पा रही, चूंकि NDPS Act 1985 के जो नियम कानून थे वो बहुत ज्यादा आप कह सकते हो स्ट्रिक्ट थे। तो भारत सरकार ने 2014 में एक संशोधन किया NDPS Act के अंदर और ये बोला कि भाई ये जो दवाई वगैरह है, पेन किलर्स हैं ड्रग्स की, ये सरकार कम से कम हॉस्पिटल्स को तो प्रायोरिटी बेसिस पे अलॉट करेगी ना, हॉस्पिटल्स को तो मिलनी चाहिए पेन किलर्स। भाई उनके यहाँ पे कोई कैंसर पेशेंट है, कोई ऐसा पेशेंट है जिसके इलाज में बहुत दर्द हो रहा है, उसको मॉर्फिन देना पड़ेगा, ठीक है। तो भाई हॉस्पिटल के पास तो एक्सेस होना चाहिए। अभी इन हॉस्पिटल्स को एक्सेस देने के लिए सरकार अलग-अलग हॉस्पिटल्स को अपने अपने कोटे के हिसाब से मॉर्फिन और बाकी एनाल्जेसिक ड्रग्स सप्लाई कर सकता है। अभी इसके लिए 2014 में NDPS Act 1985 में एक अमेंडमेंट किया गया। अब इस अमेंडमेंट में हो गया एक काम, जब भी आप अमेंडमेंट करते हो तो आपको मालूम होगा कि किसी एक एक्ट के अंदर जो अलग-अलग सेक्शंस होते हैं ना, वो आपस में जुड़े होते हैं। तो 27 ए हो गया, कोई सेक्शन 2 होगा, कोई 3 होगा, कोई 4 होगा। तो 27 ए के अंदर सेक्शन 2 वाली कुछ बातें लिखी हुई होंगी या किसी और सेक्शन की कुछ बातें लिखी हुई होंगी, और अगर कोई एक सेक्शन आप बदलते हो तो दूसरा सेक्शन ऑटोमेटिकली अफेक्ट होगा। तो अगर पहला कोई एक सेक्शन बदल रहे हो और दूसरे सेक्शन में कोई इफेक्ट आ रहा है तो दूसरे सेक्शन में आपको एक सब सेक्शन जोड़ना पड़ेगा। बस यही पे यहाँ पे चूक हो गई। जो लोग ये 2014 के अमेंडमेंट को ड्राफ्ट कर रहे थे, ये जो section 2 clause 8A sub clause 1 to 5 वाला जो क्लॉज इनएफेक्टिव हो रहा था ना, इस क्लॉज 1 टू 5 को क्रिमिनल्स के लिए एक्टिवेट करने के लिए एक और सब सेक्शन बनाना था। वो सब सेक्शन यहाँ 2014 के अमेंडमेंट में बनाना भूल गए ड्राफ्टर्स, और जब वो ड्राफ्टर्स इस बात को बनाना भूल गए तो इफेक्टिवली 27 ए के अंदर ये जो 5 कंडीशंस थी, जिन 5 कंडीशंस के हिसाब से अलग-अलग क्रिमिनल्स के ऊपर इल्जाम लगाया जाता था, ये 5 कंडीशन ही गायब हो गई। और इसका फायदा उठा के 2016 में एक आदमी ने वेस्ट त्रिपुरा में एक पर्टिकुलर स्पेशल जज के सामने बोला कि आपके NDPS Act के अंदर तो ये जो 5 कंडीशंस हैं जिसके हिसाब से मुझे पकड़ के जेल में डाला गया है या किसी और को डाला गया है, ये 5 कंडीशंस तो है ही नहीं। तो जब ये 5 कंडीशंस है ही नहीं तो मेरे ऊपर कोई इल्जाम है ही नहीं, तो मुझे बाइज्जत बरी करो। त्रिपुरा के जब स्पेशल जज के सामने ये किस्सा पहुंचा तो उसने त्रिपुरा के हाई कोर्ट के मैटर को वो कर दिया, मतलब रेफर कर दिया। त्रिपुरा हाई कोर्ट ने इसको ढंग से देखा तो त्रिपुरा हाई कोर्ट ने इस बात को पॉइंट आउट किया कि हाँ भाई देखिए, जो लोग ड्राफ्ट करते हैं उनसे कुछ ना कुछ गलती हुई और ये नेचुरल गलती है। आपको पता होना चाहिए कि इस प्रकार के लेजिस्लेशंस की जो लैंग्वेज होती है वो काफी टफ होती, काफी एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होती है, ट्रिकी होती है। आश्चर्य की बात यह है कि इस चीज को पॉइंट आउट करने में इतने साल हो गए। अमेंडमेंट 2014 में हुआ है और अभी के लिए 2021 चल रहा है। 2016 में वैसे इसके अंदर मतलब केस फाइल हो गया था वेस्ट त्रिपुरा की, आप कह सकते हो स्पेशल जज के सामने, फिर त्रिपुरा हाई कोर्ट के पास चला गया और हाई कोर्ट अब यहाँ पे एक स्टेटमेंट दे रही है। अब बात यह है कि क्या किया जा सकता है। मैटर लॉ मिनिस्ट्री को रेफर किया गया। लॉ मिनिस्ट्री ने बोला गया कि देखिए यहाँ तो ड्राफ्ट करने में एरर हुआ है ना, ड्राफ्ट करने के एरर को आप प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस में लेके नहीं आ सकते। अगर ड्राफ्ट करने में एरर हुआ है और जब चेंजेस किए गए तो चेंजेस इसलिए किए गए कि हॉस्पिटल्स को ये ड्रग्स अवेलेबल कराया जा सके, ना कि क्रिमिनल्स को ये ड्रग्स मतलब ड्रग्स अवेलेबल करवाया जा सके। तो इसलिए ओवरऑल जो लॉ का एथोस है इसको यहाँ पे पकड़ने की जरूरत है, ऐसा बोला है लॉ मिनिस्ट्री ने। लेकिन अब एक लीगल चैलेंज यहाँ पे आके खड़ा हो गया। त्रिपुरा हाईकोर्ट का ये बोलना है कि अगर आप आर्टिकल 20 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को देखो तो आर्टिकल 20 बोलता है प्रोटेक्शन अगेंस्ट डबल जियोपार्डी, और इसको मैंने बहुत ढंग से आपको लक्ष्मीकांत में पढ़ाया है। आर्टिकल 20 क्लॉज 1 बोलता है, says that no person shall be convicted of any offence except for violation of law in force at the time of commission of the act charged as an offence, nor be subjected to a penalty greater than that which might have been inflicted under the law in force at the time of the commission of the offense. क्या मतलब बोला जा रहा है?
2014 में आपने अमेंडमेंट कर दिया NDPS Act के अंदर, जिसके चलते सेक्शन 27 ए इनएफेक्टिव हो गया। अब उसके बाद 2014 के सेक्शन 27 ए के इनएफेक्टिव होने के बाद अगर 2015 में, 2016 में किसी ने कोई लॉ का वायलेशन हुआ किया, तो टेक्निकली तो वो लॉ है ही नहीं वहां पे, 27 से तो टेक्निकली यहाँ पे इनएफेक्टिव है, तो उस समय के कानून के हिसाब से वो पर्टिकुलर पर्सन उस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो आप उसको सजा नहीं दे सकते, ठीक है ना। मतलब एक क्राइम की एक समय पे जो सजा है उस सजा से ज्यादा सजा बाद में उसको नहीं दे सकते। और अगर 27 ए के अंदर जो सब कंडीशंस है वो ब्लैंक है, कोई सजा है ही नहीं, तो उसके लिए किसी को सजा देना, उसको क्रिमिनल ठहराना, ये संविधान के प्रोविजंस के हिसाब से सही नहीं है। एक बात तो यहाँ पे यही बोली जा रही है। दूसरी बात ये बोली जा रही है कि किसी एक पर्टिकुलर क्राइम के लिए मान लीजिए एक टाइम पे एक सजा अवेलेबल है, तो 2014 में जो क्राइम किया उसके लिए कुछ सजा अवेलेबल थी, मान लो 5 महीने की कैद, और वही क्राइम उसने 2019 में किया और 2019 में सजा है 1 साल की, लेकिन 2014 में क्राइम किया, 5 महीने की जेल की सजा थी, 5 महीने जेल काट ली, तो अभी 2019 में अगर 10 महीने या 1 साल जेल की सजा है तो एक्स्ट्रा सजा वो 2014 वाले क्राइम के लिए नहीं काटेगा, 2014 में जितनी सजा थी उतनी ही सजा वो काटेगा, भले ही आप आगे आने वाले समय में सजा बढ़ा दो। तो ये जो क्रिमिनल लॉ में अमेंडमेंट्स होते हैं ना, ये रेट्रोस्पेक्टिव नहीं होते हैं। टैक्सेशन अमेंडमेंट्स रेट्रोस्पेक्टिव हो सकते हैं कि 2014 में किसी ने कमाई करी और उस कमाई के ऊपर टैक्स 2021 के अमेंडमेंट के थ्रू लगाया जा सकता है, लेकिन 2014 में किसी ने क्राइम किया और उस क्राइम की सजा को बढ़ाने के लिए 2021 में आप अमेंडमेंट कर रहे हो, ये नहीं हो सकता यहाँ पर। तो त्रिपुरा हाईकोर्ट यही बोल रहा है कि भाई आर्टिकल 20 की परिभाषा के अंदर जिस समय पे इस पर्टिकुलर पर्सन ने क्राइम किया है वो क्राइम था ही नहीं, तो अब आप अमेंडमेंट करके उसको सजा कैसे दे सकते हो। तो यहाँ पे लॉ मिनिस्ट्री बोल रही है कि देखिए ये जो चेंजेस किए गए थे 2014 में, ये हॉस्पिटल्स को ड्रग की अवेलेबिलिटी कराने के लिए किए गए थे। हमने कभी भी क्रिमिनल्स के लिए इस NDPS Act को रिलैक्स नहीं किया है। तो ओवरऑल लॉ की पिक्चर को देखना जरूरी है। यहाँ पे ड्राफ्टर्स से थोड़ी गलती हो गई है। वो गलती का मतलब ये नहीं है कि वो चीज इलीगल से लीगल कर दी गई थी। ड्रग्स की स्मगलिंग, साइकोट्रोपिक ड्रग्स का गलत इस्तेमाल इलीगल था और ये सबको पता है। ये तो लीगल लूप होल्स का फायदा उठा के कुछ लोग यहाँ पे बेल की डिमांड कर रहे हैं। और चूंकि अब ये मुद्दा, मुद्दा काफी उठ रहा है, तो इस प्रकार के लूप होल्स का फायदा उठा के हो सकता है कुछ और लोग बेल के लिए अप्लाई करेंगे हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। बहुत सिंपल सी बात है, यहाँ पे जो अमेंडमेंट्स किए गए थे वो हॉस्पिटल्स को दवाई की अवेलेबिलिटी कराने के लिए किए गए थे। क्रिमिनल्स ने अगर कोई गलती की है साइकोट्रोपिक सब्सटेंसेस की ट्रेडिंग या इस्तेमाल से रिलेटेड, तो उनको सजा यहाँ पे दी जाएगी। इस प्रकार की लीगल ओवरसाइट को या गलत ड्राफ्टिंग का इस्तेमाल करके आप लीगल प्रोसेस को स्किप नहीं कर सकते। तो ये था। यहां पे आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है article 20 of the Indian constitution, protection against double jeopardy.
उसके साथ साथ आपको याद रखना है section 27A of the NDPS act. अब ये अलग बात है कि सेक्शन 27A के अंदर ये जो section 2 clause 8A sub clauses 1 to 5, ये याद रख सको तो याद रख लो, नहीं याद है तो भी चलेगा। बस इतना याद रखना section 27A of NDPS act 1985 was amended through a 2014 amendment for allowing hospitals to have better access to narcotic drugs for the purposes of medical analgesics, and in that process, due to wrong drafting of the amendment, the article 27A5 sub clauses became ineffective. इस तरीके से करके एक लाइन जोड़ लो। लॉ मिनिस्ट्री के इनपुट यहाँ पे आ गए हैं कि भाई ओवरऑल लॉ को देखना है, ना कि किसी के स्पेसिफिक लाइन को पढ़ के आप लॉ को इन्फर करने लगो, क्योंकि पॉलिसी और जो लॉ का बेसिक एसेंस है वो यहाँ पे सबको क्लियर है। ओके, तो ये छोटी सी दो तीन लाइनें आप अपने नोट्स में जरूर इनकॉर्पोरेट कर लो। Thank you for watching friends, I hope ये न्यूज़ आपको काम की लगी होगी।